अब कुछ खबरें जिलों से। कांकेर जिले में राष्ट्रीय लोक अदालत में वर्षों से लंबित पड़े हुए अनेक प्रकरणों का समाधान किया गया। जिला विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा आयोजित इस राष्ट्रीय लोक अदालत में जमीन संबंधी मामलों के अलावा कृषि, राजस्व और पारिवारिक विवाद के अनेक प्रकरणों का भी आपसी समझौते के जरिए निराकरण किया गया। इस लोक अदालत को सफल बताते हुए कांकेर के जिला और सत्र न्यायाधीश योगेश पारिख ने कहा कि इस आयोजन से जिले के ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले सैकड़ों पक्षकारों को त्वरित न्याय दिलाने में मदद मिली है, साथ ही उनके समय और पैसों की बचत भी हुई है। देश भर में कल लोक सेवा प्रसारण दिवस मनाया गया। वर्ष 1947 में 12 नवंबर को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी आकाशवाणी स्टूडियो आए थे। इसी दिन की याद में हर वर्ष 12 नवंबर को लोक सेवा प्रसारण दिवस मनाया जाता है। इसी कड़ी में आकाशवाणी बिलासपुर द्वारा कल सक्ती जिले के केकरा भाट गाँव में एक जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसमें केंद्र सरकार की विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी दी गई। कार्यक्रम में विशेष रूप से प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना और कृषक कल्याण योजना सहित अन्य योजनाओं के बारे में विस्तार से बताया गया। भिलाई इस्पात संयंत्र के प्रभारी निदेशक अनिर्बन दासगुप्ता ने कहा है कि संयंत्र का आधुनिकीकरण रावघाट परियोजना पर निर्भर करता है। दूरदर्शन समाचार के साथ बातचीत में श्री दासगुप्ता ने बताया कि रावघाट परियोजना से मिलने वाले लौह अयस्क के जरिए भविष्य में बीएसपी की उत्पादन क्षमता 12 मिलियन टन तक बढ़ाई जा सकती है। उन्होंने कहा कि फिलहाल संयंत्र में कोयले का कोई संकट नहीं है। रेलवे द्वारा यहां पर्याप्त मात्रा में कोयला उपलब्ध कराया जा रहा है।